तो नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आपका दोस्त Abhishek singh और आप देख रहे हैं Abhishek singh poultry। दोस्तों, poultry फार्मर्स से जुड़ी हुई हर एक मुद्दा मैं हमेशा से उठाते रहा हूं और आज फिर एक बार मेरी ज़रूरत पड़ी है कि मैं आप poultry फार्मर्स के साथ खड़ा रहूं। उम्मीद करता हूं कि आप जो मेरे ये वीडियो देख रहे हैं आप भी एक poultry फार्मर हैं और चूँकि मैं भी एक poultry फार्मर हूँ, poultry फार्मिंग करता हूँ, उसी से मेरी घर चलती है और मुझे उम्मीद है कि जो मैं बातें आपको बताऊँगा वो आप अच्छी तरीके से समझ पाएंगे एक poultry फार्मर होने के नाते। जो poultry फार्मर से जो गलतियाँ हो रही है, लोग इसका फ़ायदा उठा रहे हैं, वो कौन सी गलतियाँ हैं, हम इसको कैसे दूर करते हैं, मैं इस पे जो है वो इस छोटे से वीडियो में चर्चा करने वाला हूँ। बहुत ही कम समय लूँगा, सभी के पास समय की किल्लत है, लेकिन बहुत ही कम समय में, कम शब्दों में मैं अपना जो भी बात है आपके सामने रखने का कोशिश करूँगा। दोस्तों, कुछ ही दिन पहले का बात है, हमारे देश में जो कोरोना वायरस था तो उसमें एक झूठा प्रचार किया गया। कुछ शरारती तत्व थे, उन्होंने झूठा प्रचार किया कि poultry खाने से जो है वो कोरोना फैलता है और सच्चाई क्या है आपके सामने आज आ गया है। लगभग एक साल का समय बीत चुका है, जो भी सच्चाई है आप पूरी तरीके से वाकिफ़ है। जो हमारी जनता है वो भी पूरी तरीके से वाकिफ़ है कि कितना गलत प्रचार किया गया था poultry फार्मर्स के खिलाफ में। दोस्तों, poultry खाना किसी ने नहीं छोड़ा था। कोरोना वायरस जब फैली थी, poultry खाने वाले खा रहे थे, बहुत से लोग को डरा दिया गया था, वो लोग छोड़ दिए थे, वो अलग बात है, लेकिन बहुत से ऐसे शरारती तत्व थे जो उसका बहुत गलत इस्तेमाल किए, बहुत poultry का कंजप्शन किया उन्होंने। क्योंकि poultry का कोई रेट ही नहीं था, बिल्कुल जो है वो फ्री में poultry मिल जा रहा था, कहीं पे जंगल में छोड़ा जा रहा था poultry को, दस रुपये, दो रुपये, एक रुपये poultry का रेट था। बहुत सारी कंपनियां जो है वो poultry फ्री में बांट रही थी। तो ये सिर्फ और सिर्फ जो है वो एक झूठा प्रचार के कारण ही हुआ था। दोस्तों, आज फिर से समय वही है, जनवरी का महीना है और हमारे लिए एक फिर से बहुत बड़ी मुसीबत जो है वो हमारे साथ आ खड़ी हुई है। और इस बार जो मुद्दा उठाया गया है वो इस महीने में, जैसे कि जनवरी और फरवरी के आसपास में हर साल उठाया जाता है, ये आप समझ गए होंगे। ये मैं बात कर रहा हूँ bird flu का। जी हाँ फ्रेंड्स, बहुत दिनों से poultry फार्मर्स परेशान चल रहे थे, उनका बिजनेस सही से नहीं चल रहा था। अब जब धीरे-धीरे स्थिति सामान्य हो रही थी, poultry फार्मर्स जितना घाटा लगे थे सब भी जो है वो वापस आने का जब समय आया तो फिर से एक बहाना मिल गया लोगों को, bird flu आ गया है। हमेशा कोई भी बीमारी होता है, आखिर poultry फार्मर्स को ही बदनाम टारगेट क्यों किया जाता है?
bird flu से सबसे ज़्यादा प्रभावित कौवे हैं, जो प्रवासी पक्षी है, उनके द्वारा ये हमारे देश में हर साल आता है। और जो कौवे रहते हैं, जो कबूतर रहते हैं, जो बाहर जो है वो स्वतंत्र रूप से उड़ने वाले जो पक्षी रहते हैं, वो आखिरकार जो है वो प्रवासी पक्षी के कांटेक्ट में आ जाते हैं और उससे क्या होता है कि उनकी जो है वो मृत्यु हो जाती है। इसमें कहीं कोई दो मत नहीं है कि उनको bird flu का अटैक होता है। लेकिन हमारी जो poultry फार्म है, poultry फार्म में जो bird रहती है वो फार्म के अंदर रहती है और एक वायरस है H5N1। सरकार को ये अगर थोड़ा सा भी भनक लगता है कि हमारे एरिए में bird flu का प्रकोप आ गया है, सबसे पहले टारगेट होते हैं हमारे जो poultry फार्मर्स हैं, वो सबसे पहले टारगेट किए जाते हैं। उनकी सारी मुर्गियों को बेरहमी से मार दिया जाता है और तो और सरकार के तरफ से कोई भी मुआवजा जो है वो poultry फार्मर्स को नहीं दिया जाता है। यहाँ तक कि बाढ़ आती है, किसानों को मुआवजा मिलता है, सुखाड़ होता है, किसानों को मुआवजा मिलता है। दोस्तों, आखिर हमेशा ऐसा क्यों छोटी सी बात लेकर के पूरे poultry industry को बर्बाद करके चला जाता है? ये बिल्कुल सोचने वाली बात है। आपको थोड़ा सा जो है वो इस पे सोचना चाहिए। मैं खुद जो है वो बहुत दिन से परेशान हूँ, पिछले आठ दस दिन, दस दिन से जब से मुझे पता चला है। दोस्तों, मुझे कोई निष्कर्ष नहीं मिल रहा था। बहुत बार मैं कंफ्यूज हुआ, ये वीडियो बनाना चाहिए नहीं बनाना चाहिए, चूँकि बहुत सारे poultry फार्मर्स रहते हैं, उनको ऐसा लगता है कि मैं वीडियो बना दिया हूँ तो वो आम लोग देख रहे हैं और वो फिर डर रहे हैं। इसीलिए मैंने इसका टॉपिक ही चेंज कर दिया है ताकि सारी बातें जो है poultry फार्मर्स तक ही रहे। और उम्मीद मैं यही कर रहा हूँ कि आप जो मेरे वीडियो को देख रहे हैं वो आप एक poultry फार्मर ही हो। दोस्तों, सबसे बड़ा, सबसे ज़्यादा, सबसे छोटा जो भी बोल लें, एक ही जगह कमी है poultry फार्मर्स में यूनिटी। जी हाँ फ्रेंड्स, poultry फार्मर्स में यूनिटी नहीं है, इसीलिए कोई भी एक छोटा सा बंदा व्हाट्सएप पे, फेसबुक पे, सोशल मीडिया पे छोटी सी एक जो पोस्ट कर देता है कि poultry खाने से ये होता है, poultry खाने से वो होता है, और हमारे देश के भोले भाले नागरिक जो है वो उस चीज़ में फंस जाते हैं और सबसे बड़ा नुकसान होता है poultry industry को। जो बड़ी-बड़ी कंपनियां हैं उन, उन्होंने तो इतना प्रॉफिट कमा लिया होता है कि उनको कोई फ़र्क नहीं पड़ता है एक आध लॉट ख़राब होने से। लेकिन जो नए poultry फार्मर्स हैं, जो छोटे poultry फार्मर्स हैं, जिनका पूरा घर जो है वो एक poultry फार्म ही चलाता है, उन लोगों के लिए बहुत ज़्यादा तकलीफ़ देने वाला ये चीज़ होता है और वो बेबस रहते हैं। सरकार भी चूँकि आदेश दे देती है कि सारी poultry को मार दिया जाए, सभी को नष्ट कर दिया जाए, गड्ढे में डाल दिया जाए, तो इससे सिर्फ और सिर्फ हमारा poultry उद्योग ही प्रभावित होता है, बाकी सभी उद्योग जो है वो चकाचक चलते हैं।
दोस्तों, हमें यूनिटी लानी होगी। अब यूनिटी किस तरह से लाना होगा, मैं सिर्फ यूनिटी यूनिटी चिल्लाता रहूं तो इससे कुछ भी नहीं होने वाला है, आपको खुद आगे आना होगा। आप कमेंट बॉक्स में मुझे कमेंट करके बताइए, साथ ही जो भी कमेंट पढ़ेंगे उनको बताइए कि हमें यूनिटी के लिए क्या करना चाहिए। मैं बिल्कुल इस मुद्दा पे सीरियस लिया हूं और जो भी आपका सुझाव होगा मैं 100% उसमें एक्शन लूँगा। आप जहां तक मुझे चलने के लिए कहेंगे वहां तक मैं आपके साथ चलने को रेडी हूं। बस आप कमेंट बॉक्स में अपना मत अवश्य दें कि हमें अभी क्या करना चाहिए, क्योंकि हर बार साल में कम से कम 2-3 ऐसी अफवाह आ जाती है जो कि पूरा साल poultry फार्मर्स का बर्बाद करके चला जाता है। लोगों को कुछ नहीं होता है, वो सस्ते दाम पे poultry खरीदते हैं, खाते हैं, और यहाँ तक कि किसी भी डॉक्टर ने यहाँ तक पुष्टि नहीं की है कि बर्ड यानी कि poultry खाने से ये bird flu का जो प्रकोप है इंसानों में आएगा। ऐसा अभी तक कम से कम इंडिया में कोई भी केस नहीं आया है। तो जो पॉजिटिव बातें हैं उस चीज़ को हमें poultry फार्मर्स को शेयर करना चाहिए। मैंने तो यही निष्कर्ष निकाला है कि मैं आज के बाद हर एक पॉजिटिव वीडियो कि किस तरह से poultry फार्मर्स को बदनाम किया जा रहा है, क्या सच्चाई है, क्या अफवाह है, मैं हर टॉपिक पे वीडियो बनाऊंगा। आपका बस काम रहेगा उसे जन जन तक पहुंचाना। जी हाँ फ्रेंड्स, जब तक ये चैन सिस्टम आप लागू नहीं कीजिएगा, हर एक आदमी तक अवेयरनेस नहीं पहुंचेगा कि इंसानों को उससे क्या नुकसान है, क्या फ़ायदा है, तब तक मुझे नहीं लगता कुछ भी जो है वो होने वाला है। तो ये इंट्रोडक्शन वीडियो था। आपसे मैं यही रिक्वेस्ट करूंगा हाथ जोड़ करके कि अपना कीमती समय निकालें और आप जो है वो कमेंट बॉक्स में अपना कीमती राय मुझे अवश्य दे। हम उस पर काम करेंगे, आगे बढ़ेंगे और poultry फार्मर्स को जो भी घाटा हुआ है उसको हम वापस तो नहीं ला सकते, लेकिन आगे से ऐसा ना हो, इस चीज़ का हम लोग ध्यान में रखते हुए जो है वो इकट्ठे रहेंगे, एकता बनाएंगे और हम लोग इसमें जीतेंगे। तो अपना कीमती जो है वो कमेंट करें और मैं जो है वो इस पर एक्शन लेने के लिए रेडी हूँ। तो फिर मिलते हैं फ्रेंड्स, तब तक के लिए नमस्कार। ध्यान रखिएगा और सोचने वाली विषय है, इसमें सोचिएगा, मुझे बताइएगा। हर एक वीडियो में आप कमेंट कर सकते हो और मुझे बताना कि आप इसमें क्या करना चाहते हैं, आपका क्या राय है। क्योंकि मैं भी एक अलग एंगल से सोच रहा हूँ, आप भी एक एंगल, अलग एंगल से सोच रहे होंगे। मुझे उम्मीद है अगर poultry फार्मर्स है तो ज़रूर इस बारे में आप समझ रहे होंगे, सोच रहे हो करना है तो उस चीज़ को हमें जो है वो लागू करना है और poultry फार्मर्स के लिए कुछ ना कुछ ज़रूर करना है। ऐसे में नहीं चलेगा, नहीं चलेगा, बस नहीं चलेगा। फिर मिलते हैं अगले वीडियो में, इंतजार रहेगा आपके कमेंट्स का। धन्यवाद।